हेलो दोस्तों, क्या आप भी दाद खाज खुजली से परेशान हैं? तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसे घरेलू टिप्स जिन्हें सही तरीके से अपनाने के बाद अगर आप इनका इस्तेमाल करते हैं तो आपको हमेशा के लिए दाद खाज खुजली से छुटकारा मिल जाना है। चलिए जानते हैं उन टिप्स के बारे में। दाद होने पर गुलकंद के साथ दूध पीने से राहत मिलती है। अजवाइन के पानी से दाद को धोने से आराम मिलता है। लाल गाजर के बुरादे को सेंधा नमक के साथ सेंक कर गरम गरम दाद पर डालने से आराम मिलता है। केले के गूदे में नींबू का रस मिलाकर दाद पर लगाने से दाद मिटने लगता है। कच्ची हल्दी का लेप दाद पर दिन में कई बार लगाने से भी राहत मिलती है। नींबू का रस दाद में लाभदायक होता है। दाद पर नींबू रगड़ने से दाद कुछ दिनों में दूर हो जाता है। दाद पर नींबू लगाने से जलन होती है। दाद खाज पर अलसी या नारियल का तेल कपूर के साथ लगाने पर भी आराम होता है। नियमित गाजर का जूस पीने से भी खुजली में आराम मिलता है। आधी चम्मच काली मिर्च एक चम्मच गाय के घी में मिलाकर लगाने से खुजली दूर होती है। सरसों के तेल में थोड़ा सा गंधक मिलाकर नहाने के पहले 15 मिनट तक लगाकर छोड़ दे, फिर 15 मिनट बाद नहा लें। तुलसी की पत्तियों को मसलकर उनका रस निकाल लें और उसमें सेंधा नमक मिलाकर खुजली वाले स्थान पर लगाएं। रोजाना खाली पेट एक चम्मच नीम का रस एक चम्मच शहद के साथ लेने से भी खुजली की समस्या दूर होती है। नीम की पत्तियों को पीसकर दही के साथ दाद पर लगाने से दाद दूर होता है। खुजली के स्थान पर बर्फ लगाने से भी राहत मिलती है। सेब का सिरका प्रभावित स्थान पर लगाने से भी आराम मिलता है। एलोवेरा का गूदा खुजली वाले स्थान पर लगाते रहने से आराम मिलता है और कुछ दिनों में यह समस्या दूर हो जाती है। एक चम्मच पिसा हुआ चिरायता रात को एक शीशे की गिलास में पानी भरकर रख दें। सवेरे उस पानी को छानकर दिन में तीन बार एक एक कप पिएं। यह खून साफ करता है और बहुत से रोगों को भी दूर करता है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।